देखिए, gaya loksabha सीट धार्मिक आधार पर भी बहुत मायने रखती है और चूंकि gaya loksabha सीट जीतनराम मांझी के हिस्से में जा रही है, ऐसी चर्चाएं हैं, तो वहां पर राजद या कांग्रेस कौन अपने कैंडिडेट को उतारेगा, यानी महागठबंधन की तरफ से कौन आएगा मैदान में? क्योंकि बीजेपी की तरफ से क्लियर हो गया है कि गया सीट जो है जीतनराम मांझी को दे दी गई है, यानी हमको। आपको क्या लगता है सर, क्या है मुकाबला वहां पर, क्या समीकरण बनता है?
देखिए वहां पर वहां पर जो संभावना बन रही है, चूंकि अभी वर्तमान में वहां पर विजय मांझी जो जदयू के सांसद हैं, इससे पहले भारतीय जनता पार्टी के हरि मांझी सांसद हुआ करते थे। भारतीय जनता पार्टी ने 2019 के चुनाव में अपनी जीती हुई सीटें जदयू को दे दी थी।
अच्छा,
ठीक है, नंबर एक। नंबर टू कि चूंकि इस बार वही जदयू की सीटें गठबंधन में जो सीट की अदला बदली होना है उसमें वो सीटें उम्मीद है कि जीतनराम मांझी की पार्टी लड़ेगी और शायद जीतनराम मांझी स्वयं उम्मीदवार होने वाले हैं
हम्म, यानी जीतनराम मांझी खुद खड़े होंगे एनडीए की तरफ से,
एनडीए की ओर से। और महागठबंधन की तरफ से ऐसी चर्चा है कि राजेश कुमार या kumar sarabjit, ठीक है, इन दो में से कोई एक प्रत्याशी हो सकते हैं और ये सीट राजद के लड़ने की संभावना है।
हम्म, हम्म,
एक और चर्चा ये भी चल रही है कि कांग्रेस ही चुनाव लड़े, लेकिन कैंडिडेट जो है राजद का हो और ये दोनों में से कोई एक हो, राजेश कुमार या kumar sarabjit, ये भी संभावना है। ठीक है,
क्या देखिए, जीतनराम मांझी बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री भी रहे हैं और पिछला लोकसभा चुनाव जब वो लड़े थे तो करारी हार मिली थी। अब क्या modi लहर में वो जीत पाएंगे? पिछली बार जब चुनाव लड़े थे तो महागठबंधन की तरफ से चुनाव लड़े थे, लेकिन इस बार बीजेपी की नैया में सवार है। क्या लगता है जीतनराम मांझी कांग्रेस का कैंडिडेट हो चाहे राजद का कैंडिडेट हो, इस बार हराने में सक्षम होंगे modi लहर में?
देखिए अर्पिता, ऐसा है कि मेरे अनुसार भारत बिहार की राजनीति में दो ही दल प्रासंगिक हैं।
हम्म,
ठीक है, जैसा मैंने कहा कि औरंगाबाद में निखिल कुमार अगर लड़ेंगे और जीतने की संभावना बनेगी तो कांग्रेस के बल पे नहीं, टिकट भले ही कांग्रेस का होगा लेकिन ताकत राजद की लगेगी तभी वो मुकाबले में भी आएंगे।
हम्म, हम्म,
वैसे ही गया में चाहे प्रत्याशी जनता दल यू के हो या प्रत्याशी जीतन राम मांझी हो, जब तक भारतीय जनता पार्टी के ताकत से ही कोई जीत सकता है वहां, क्योंकि वहां आधार जो है, जनाधार जो है, वो दो भागों में विभक्त है, या तो राजद का है या भाजपा का है।
अच्छा,
ठीक है, वहां प्रत्याशी जीतन राम मांझी कोई महत्व नहीं रखता।
देखिए सर, एक, एक हम्म,
बीजेपी हरि मांझी को लड़ाए, बीजेपी अपन जदयू को दे दे सीट, बीजेपी जीतन राम मांझी को दे दे, कोई भी बीजेपी के समर्थन से ही जीतेंगे, नंबर वन। नंबर टू, अब हाँ एक सवाल जरूर इसमें आ रहा है कि जैसे फॉर एग्जांपल कई बार ऐसे कुछ प्रत्याशी हैं जदयू गैर भाजपा, गैर भाजपाई जो एनडीए के हिस्सा है, ऐसे कुछ प्रत्याशी हैं जिन्हें भाजपा के समर्थक वोट नहीं डालना चाहते, मजबूरी में डालेंगे बात अलग होती है, लेकिन भाजपा के वैसे समर्थक जो कुछ भाजपा के सहयोगियों को वोट नहीं डालना चाहते, उसमें जदयू नंबर एक पे आता है।
हम्म, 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 अच्छा।
क्योंकि नीतीश कुमार की जो छवि बन गई, कभी उल्टा बोलना कभी उल्टा बोलना, ठीक है, उसी तरीके जीतन राम मांझी में भी की भी छवि ऐसी बनी है कि ये कब क्या बोल दे कोई पता नहीं।
हम्म। हम्म। की छवि नहीं पता लगता है, बिल्कुल।
तो जीतन राम मांझी बार बार भारतीय जनता पार्टी के जो परंपरागत समर्थक रहे हैं, जो राष्ट्रवादी के विचार या हिंदुत्व के विचार से प्रभावित रहे हैं, ऐसे लोगों को वो हाँ उनका दिल दुखाते रहे हैं, ठीक है।
हर्ट करते रहे।
तो भारतीय जनता पार्टी के समर्थक जब तक एग्रेसिव वोट नहीं करेंगे अपने सहयोगियों के लिए, तब तक उनका जीतना मुश्किल है।
हम्म।
चूंकि चुनाव तो कांटे का होगा, ऐसा तो है नहीं कि चुनाव आसान है हर जगह।
बिल्कुल, अगर जीतनराम मांझी अपने दम पर चुनाव जीतने वाले कैंडिडेट होते तो 2019 में जीत जाते। इस बार जीतने के सं नहीं, इस बार जीतने की संभावना बीजेपी की वजह से ही बन रही है।
विधानसभा भी हार गए थे।
आप मतलब हाँ, तो राजद और कांग्रेस दोनों के लिए यहाँ पर मतलब टफ फाइट है।
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से।
गया सीट जो है राजद कांग्रेस दोनों को अभी ऐसी सीट है जहां वो ऐसे कैंडिडेट को उतारेंगे कि ठीक है हार भी जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है।
कौन?
राजद और कांग्रेस।
ऐसा कहीं कोई देगा क्या कि हार जाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, हारने के लिए थोड़े कोई लड़ाएगा चुनाव, ठीक है, ऐसा कभी संभव है?
नहीं, जैसे कि कुछ देखिए, हम्म, जैसे कुछ फेमस चेहरे होते हैं।
हाँ, एक चीज तय है कि हर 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 लोकसभा वही बात
अब गया सीट से tejashwi यादव तो नहीं उतरेंगे ना, उनको डर है ना कि भाई गया से कोई ऐसा चेहरा आप नहीं उतारेंगे जो फेमस चेहरा हो, जो हारने की संभावना जब लग रही है तो नहीं उतारेंगे उसको।
नहीं, ये बात सही है, लेकिन कोई भी दल, चाहे कांग्रेस भी हो, आपको याद होगा पिछले विधानसभा चुनाव में सत्तर सीट लड़कर उन्नीस सीट ले आई थी, ठीक है।
हाँ।
ये बात सही है कि जदयू माने कांग्रेस का अपने गठबंधन में स्ट्राइक रेट सबसे खराब होगा, जदयू का एनडीए में स्ट्राइक रेट सबसे खराब होगा, ठीक है।
हम्म। हम्म।
एनडीए में भारतीय जनता पार्टी का सिंबल जीतने की सबसे बड़ी गारंटी होगी और जदयू का सिंबल जो है सबसे कम गारंटी देगा, तो ये बात सही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आ, उसी तरह से महागठबंधन में राजद का सिंबल जो है जीतने की सबसे अधिक गारंटी देगा, ठीक है।
हम्म, वही वही।
तो ये ये बात स्वाभाविक है, लेकिन कोई भी दल तो हारने जानबूझकर हारने के लिए थोड़े लड़ेगा चुनाव।
नहीं, हारने के लिए तो निश् वो तो बिल्कुल तय है कि हारने के लिए।